भारत में 31 मार्च से टाटा IPL शुरू हो रहे हैं और राजस्थान की जनता के लिए एक खुशखबरी है, क्योंकि चार साल बाद राजस्थान के जयपुर के एसएमएस में ये मैच होने जा रहे हैं और यहाँ पर Rajasthan Royals के पाँच मैच खेले जाएँगे। हम आपको यहाँ पे तैयारियाँ बता दें, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि आप किस प्रकार से तैयारी की जा रही है वो आप दिखाइए। यहाँ पर Rajasthan Royals के पाँच मैच होंगे और पहला मैच लखनऊ सुपर जॉइंट्स के साथ होगा और वो मैच मैच उन्नीस अप्रैल को होगा, शाम को साढ़े सात बजे होगा। दूसरा मैच चेन्नई के साथ होगा Rajasthan Royals का, वो मैच होगा सत्ताईस अप्रैल को। और तीसरा मैच जो कि गुजरात टाइटंस के साथ होगा वो पाँच मई को होगा, ये भी शाम को साढ़े सात बजे होगा। Rajasthan Royals और हैदराबाद का चौथा मैच Jaipur में सात मई को होगा और ये भी शाम को होगा। आपको बता दें कि यहाँ पर आखिरी मैच चौदह मई को खेला जाएगा Rajasthan Royals का और वो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और Rajasthan Royals के साथ खेला जाएगा और ये दोपहर को साढ़े तीन बजे खेला जाएगा। जो राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन एसोसिएशन के अध्यक्ष है vaibhavgehlot, उनका कहना है कि ये पिच बिल्कुल तैयार है IPL के लिए। किस तरह से वहाँ पे देखो तैयारी की जा रही है, आसपास भी पिच बनाए गए हैं ताकि यहाँ पर अच्छे से मैच हो सके। और यहाँ पे दर्शकों के लिए बता दें कि अभी टिकट के जो पैसे हैं वो निर्धारित नहीं किए गए हैं। आपको बता दें कि 21 से 30 मार्च तक 10 दिन रॉयल्स, Rajasthan Royals की टीम यहाँ इस स्टेडियम में प्रैक्टिस करती हुई नजर आएगी। 19 अप्रैल को Rajasthan Royals का Jaipur में पहला मुकाबला खेला जाएगा, वो लखनऊ के साथ खेला जाएगा। तो चार साल बाद होने जा रही है मैच। इससे पहले कोरोना आ गया था तो इस वजह से यहाँ पे मैच नहीं खेले जा रहे थे, दूसरे देशों में भी खेले गए, लेकिन अब Jaipur की जनता अपने फेवरेट खिलाड़ियों को, अपने फेवरेट टीम को यहाँ पर खेलते हुए देख सकेगी और इस IPL का जो tata ipl है उसका लुत्फ़ उठा सकती है। हमने आपको दिखाया कि किस तरह से तैयारी की जा रही है, किस तरह से यहाँ पर लोग बेसब्री से इंतज़ार करते हैं IPL का और यहाँ पर अपने फेवरेट खिलाड़ियों को खेलते हुए देखना चाहते हैं। हमने अभी एसएमएस आए हुए हैं और आपको दिखाए थे। हम और भी स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई खबरें दिखाते रहेंगे, जुड़े रहिए हमारे साथ। यहाँ पर एक कोच है, क्या मानना है कि चार साल बाद मैच हो रहे हैं तो क्या लगता है कि युवाओं में इसका क्या प्रभाव पड़ेगा?
हाँ, युवाओं में बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। अच्छे अच्छे प्लेयर हैं इंटरनेशनल लेवल के, यहाँ पे बच्चों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। पहले चार साल पहले IPL होते उस टाइम भी यहाँ पे आए थे, एक्सपीरियंस शेयर किया था बच्चों के साथ। आते रहते हैं बड़े प्लेयर यहाँ पे और युवा है बच्चे हैं, इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इस चीज़ का। वो देखेंगे, एक्सपीरियंस शेयर करेंगे वो प्लेयर आके, तो बहुत अच्छा रहेगा यहाँ पे।
आपको बता दें कि कल से यानी कि 21 तारीख से यहाँ पर कल से जो प्लेयर है Rajasthan Royals से वो आ जाएँगे और प्रैक्टिस करेंगे यहाँ पर।